Welcome back everyone, welcome to civil services study. 19 test complete हो गए थे यूपीपीसीएस के लिए, यह है टेस्ट नंबर 20। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 20 तक पहुँच सकते हो। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 1 पर आ जाइए। हाल ही में पत्रिका गेट का निर्माण कहाँ किया गया है? नई दिल्ली, जयपुर, लखनऊ, बड़ोदरा। पत्रिका गेट जयपुर में किया गया है। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो पत्रिका गेट का निर्माण जयपुर में किया गया है। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पत्रिका गेट का उद्घाटन किया। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। लिंगराज मंदिर अभी न्यूज़ में रहा, भगवान विष्णु को समर्पित है क्या? और लिंगराज मंदिर उड़ीसा के भुवनेश्वर डिस्ट्रिक्ट में है क्या? बताइए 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 बताइए। लिंगराज मंदिर उड़ीसा के भुवनेश्वर जिले में स्थित है, सही है। दूसरा वाला स्टेटमेंट शिव को समर्पित है ना ये, विष्णु को थोड़ी है, तो एलिमिनेट हो जाएगा पहला वाला, केवल दो हो जाएगा यहाँ पर आंसर। तो हाल ही में उड़ीसा सरकार द्वारा 11वीं शताब्दी के लिंगराज मंदिर को उसकी 350 वर्ष पूर्व वाली संरचना स्थिति प्रदान करने की घोषणा की गई है। लिंगराज मंदिर शिव को समर्पित एक मंदिर है जो उड़ीसा के भुवनेश्वर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, ठीक है, विष्णु को नहीं है। बाराटांग द्वीप निम्नलिखित में से किस द्वीप समूह का भाग है? बाराटांग द्वीप किस द्वीप समूह का भाग है? लक्षद्वीप समूह का नहीं है, श्रीलंका के द्वीपों में से एक नहीं है, अंडमान द्वीप समूह का भाग। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो बाराटांग द्वीप अंडमान द्वीप समूह का एक द्वीप है। यह उत्तर एवं मध्य अंडमान प्रशासनिक जिले के अंतर्गत आता है। इसे रांची वालस द्वीप के नाम से भी जाना जाता है। बाराटांग द्वीप भारत में पंक ज्वालामुखियों मतलब मड वोल्कानो का एकमात्र उदाहरण है, ठीक है। हाल ही में समाचारों में रहा है कुछ, क्या रहा है? रियल मैंगो क्या है ये? रियल मैंगो क्या है? आम की एक प्रजाति नहीं है, तितली की प्रजाति नहीं है, यह एक अवैध सॉफ्टवेयर। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर, रियल मैंगो। तो रियल मैंगो एक अवैध सॉफ्टवेयर है। इस सॉफ्टवेयर का उपयोग स्वचालित तरीके से टिकट बुकिंग में किया जा रहा था और हाल ही में रेलवे सुरक्षा बल ने देशव्यापी अभियान में अवैध सॉफ्टवेयर रियल मैंगो के संचालन को नाकाम कर दिया। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है भाई?
अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? सितंबर में, आठ सितंबर को। तो हर साल आठ सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया जाता है। वर्ष 2019 के लिए अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस की थीम क्या है? कोविड नाइन्टीन संकट और उससे परे साक्षरता, शिक्षण एवं सीखना। क्या है? कोविड नाइन्टीन संकट और उससे परे साक्षरता, शिक्षण एवं सीखना। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस की घोषणा पहली बार वर्ष 1966 में यूनेस्को की एक आम सभा में की गई थी 1996 में। अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस 2020 की थीम क्या है? अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस 2020 की थीम क्या है? निम्नलिखित में से Covid nineteen a spotlight on democracy. क्या है? Covid nineteen a spotlight on democracy, option number A. तो प्रत्येक वर्ष 15 सितंबर को विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाया जाता है। वर्ष 2008 में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाया गया था। वर्ष 2020 के लिए इस दिवस की थीम, किस दिवस की थीम? अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस की थीम क्या है? Covid nineteen spotlight on democracy रखी गई है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। हाल ही में किस महाद्वीप को वाइल्ड पोलियो मुक्त घोषित किया गया है? किस महाद्वीप को घोषित किया गया है वाइल्ड पोलियो मुक्त? अफ्रीका को, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, अफ्रीका महाद्वीप के देश नाइजीरिया के पोलियो मुक्त होने के बाद 25 अगस्त 2020 को पूरा अफ्रीका महाद्वीप जो है वाइल्ड पोलियो से मुक्त हो गया है। अफ्रीकी देश नाइजीरिया में ही पोलियो वायरस शेष था बस, और कहीं नहीं था। पिछले चार वर्षों से यहाँ पर एक भी मामला सामने नहीं आया है। प्रश्न क्रमांक संख्या एट पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना, दो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। हरिकेन नाना का संबंध जापान एवं इसके आसपास के क्षेत्रों से है। टाइफून हेशेन का संबंध मध्य अमेरिकी देश बेलीज से है। बताइए, बताइए दोनों काटें। बिल्कुल, हरिकेन नाना का जो संबंध है वो मध्य अमेरिकी देश बेलीज से है और टाइफून हेशन का है जापान और उसके आसपास के क्षेत्रों से। दोनों के दोनों इनकरेक्ट हैं, इंटरचेंज करोगे तो करेक्ट होगा। उपरोक्त में से कोई नहीं, डी। तो हरिकेन नाना जो है मध्य अमेरिकी देश बेलीज के तट पर टकराया। बेलीज एक कैरिबियन कंट्री है जो मध्य अमेरिका के उत्तर पूर्वी तट पर अवस्थित है। जापान एवं इसके आसपास के क्षेत्रों में टाइफून हेशन आया। हेशन एक चीनी भाषा का शब्द है जिसका मतलब क्या है? समुद्री देवता।
संत अय्यनकाली का संबंध निम्नलिखित में से किस प्रदेश से है? संत अय्यमकाली का संबंध है केरल से, ऑप्शन नंबर डी। तो संत अय्यमकाली का संबंध जो है केरल राज्य से है। भारत को आधुनिक बनाने, दलितों एवं पिछड़ों को आत्मसम्मान की भावना पैदा करने और महिलाओं को बराबरी का दर्जा दिलाने में महात्मा अय्यमकाली की महत्वपूर्ण भूमिका रही, ठीक वैसे ही जैसी ज्योतिबा फूले की रही, डॉक्टर अंबेडकर की रही, रामास्वामी पेरियार की रही। ठीक है, दसवां प्रश्न है, विश्व वन्यजीव कोष का गठन किस वर्ष हुआ था? विश्व वन्यजीव कोष का गठन हुआ था 1961 में, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो विश्व वन्यजीव कोष का गठन 1961 में हुआ था तथा यह पर्यावरण के संरक्षण, अनुसंधान एवं रखरखाव रखरखाव संबंधी विषयों पर कार्य करता है। ठीक है, इसका उद्देश्य है पृथ्वी पर पर्यावरण के अवनयन को रोकना और ऐसे भविष्य का निर्माण करना जिसमें मनुष्य प्रकृति के साथ सामंजस्य स्थापित कर सके। विश्व वन्यजीव कोष का मुख्यालय कहाँ है? नीदरलैंड नहीं है, स्विट्जरलैंड के ग्लेड में। ठीक है, नंबर इलेवन है, लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी की जाती है? कौन जारी करता है लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट? यही करता है विश्व वन्यजीव कोष, ऑप्शन नंबर बी। तो लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट जो है विश्व वन्यजीव कोष द्वारा जारी की जाती है। इसके अतिरिक्त विश्व वन्यजीव कोष द्वारा living planet index, ecological footprint calculation भी प्रकाशित किया जाता है। याद रखिएगा, ecologic ecological footprint calculation, living planet index किसके द्वारा? विश्व वन्यजीव कोष के द्वारा। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। World Association of Zoo and Aquarium, World Association of Zoo and Aquarium का सदस्य बनने वाला भारत का पहला चिड़ियाघर कौन सा है? कौन सा है? Nandankanan zoological park, Nandankanan zoological park, option number C. तो Nandankanan zoological park World Association of Zoo and Aquarium का सदस्य बनने वाला भारत का पहला चिड़ियाघर है। नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क की स्थापना कब हुई थी? 1960 में, उड़ीसा में है ये। देखिए, यह दुनिया का पहला कैप्टिव मगरमच्छ प्रजनन केंद्र था और यह भारतीय पेंगोलिन और सफ़ेद हाथी का भी प्रजनन केंद्र है। ठीक है, प्रश्न क्रमांक संख्या तेरह पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा विज्ञान ज्योति योजना शुरू की गई है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा विज्ञान ज्योति योजना शुरू की गई है। केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा किरण योजना की भी शुरुआत की गई है।
बिल्कुल ये करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, कुछ भी गलत नहीं है। सी है इसका आंसर, पढ़ लीजिएगा दो बार। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। कम्यूनाइट फाइनेंशियर अफ्रीका फ्रैंक निम्नलिखित में से कहाँ की मुद्रा है? कहाँ की मुद्रा है ये? कम्यूनाइट फाइनेंशियर अफ्रीका फ्रैंक कहाँ की है? माली की है, माली की डी। तो देखिए कम्यूनाइट्स फाइनेंशियर अफ्रीका फ्रैंक जो है माली की मुद्रा है। माली की राजधानी क्या है? बमाको। सीधा सीधा याद रखिएगा इस चीज़ को। अंतिम प्रश्न की तरफ अग्रसर होते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है संघाई सहयोग संगठन एक स्थायी अंतर सरकारी संगठन है जिसका मुख्यालय है चीन के बीजिंग में। ईरान, मंगोलिया इसके सदस्य राष्ट्रों में से एक हैं। सदस्य राष्ट्र हैं या पर्यवेक्षक हैं? पर्यवेक्षक हैं, गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट, केवल पहला करेक्ट है। तो संघाई सहयोग संगठन एक स्थायी अंतर सरकारी संगठन है। इसका गठन हुआ था 2001 में। इसका मुख्यालय है चीन के बीजिंग में। संघाई सहयोग संगठन में कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, भारत, पाकिस्तान, रूस, उज्बेकिस्तान सहित आठ सदस्य देश हैं। ठीक है, अफगानिस्तान हो गया, बेलारूस हो गया, ईरान, मंगोलिया, ये इसके पर्यवेक्षक राष्ट्र हैं, न कि सदस्य राष्ट्र। ठीक है, तो पंद्रह प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, अच्छे से इसका रिवीजन कर लीजिएगा प्रैक्टिस करने के बाद कम से कम एक बार। धन्यवाद। जितनी भी टेस्ट सीरीज चैनल पर चल रही हैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अपनी आवश्यकता के अनुसार प्रैक्टिस करते रहिए। फॉर एग्जांपल के लिए सिक्सटी सिक्स बी पी एस सी की प्रारंभिक परीक्षा, यूपीएससी सिविल सेवा 2021 की प्रारंभिक परीक्षा और यूपीपीसीएस 2021 की प्रारंभिक परीक्षा। ठीक है।